गुद मोरिंग क्यार बच्छो वेल्कम कुदा क्लास ऑफ बाइड़ी बाइड़ी बाइड़ाना तोड़ें इलेवन्थ क्लास इन नाइफ चैट्रें इन साइकिंड लेक्चर आपको सबीको पता है जो टोपिक स्टुडी कर रहे हैं हम जो चैप्टर स्टुडी कर रहे हैं है हाम जो चैप्टर स्टुडी कर रहे हैं वह है बाइयो मोलिक्यू वा बाइयो मोलेक्यूल कुल्स क्रशियूनों इन लिंग तिन्स jaarl के कर एक सब्से क्रण तो घ्रिःड्स को इस को ट्रिंग को बहुश जैसा कि नामसे इस फस्त है, these are the compounds, these are the compound which has carbon, hydrogen and oxygen, वो compound जिन में carbon, hydrogen and oxygen अखते हैं, they are called carbohydrates, यह old definition है, यह फुराणी definition है, अब इसकी exception भी है, for example, if you will look at NaHCO3, इसमें hydrogen भी है, carbon भी है, oxygen भी है, लेकिन फिर भी यह carbohydrate नहीं है, तो carbohydrates यह early definition थी, अगरा जो point था, they have C, H and O in the ratio of one ratio, two ratio, one respectively, hence carbon hydrogen oxygen का ratio क्या होगा, one ratio, two ratio, one होगा, hence, इनका जो general formula है, hence, जो general formula है, वो क्या होगा जाएगा, C, N, X, 2, N, O, N, अगर यहाँ पर हम N1, 6 ले ले, N represent number of carbon, N represent number of carbon, अगर यहाँ पर N6 ले ले, तो formula हमारा क्या होगा, C6, X12, O6, यहाँ पर N किसको represent कर रहा है, यहाँ पर N represent the number of carbon, यह formula जो में अभी आभी आपको बताया है, यह applicable है, mostly carbohydrates में, लेकिन इसकी भी exception है, अगला point है, carbohydrates are commonly carbon, इनको commonly saccharides बोलते हैं, क्या बोलते हैं, saccharides, अग इसकी भी drawback है, इस लाइन की भी drawback है, तो exact definition क्या है, chemically, अगर तो chemically को definition की बात करें, without any exception, तो carbohydrates जो definition आजाएगी, chemically, chemical definition क्या है, chemically जो carbohydrates है, दी जार्दा, polyhydroxy, दी जार्दा, polyhydroxy, carbohydrates क्या है, polyhydroxy, polyhydroxy का मतलब क्या है, polyhydroxy कार्बन चेन, एक कार्बन चेन और इसमें बहुत सारे आईड्रोजन और OH होंगे, H and OH होंगे, पलस, पलस, आज ही दिसक्स करेंगे, तो chemically carbohydrates है, polyhydroxy carbon containing compound, उसमें आईड्रोजन और OH ह होंगे, और साथ में उनके पास, LD-8 ग्रूप या किटोन ग्रूप लगावा मिलेगा, LD-8 ग्रूप क्या होता है, चेन के अंदर, C, double bond, O, H लगावा मिलेगा, इधर चेन मिलेगा carbon chain, और इसमें carbon chain के दोनों साइड, इधर भी carbon chain, इधर भी carbon chain, और बीच में क्या मिलेगा, C, double bond, O, यह आप डिसक्स कर चुके हो, यह तो है जो LD-8 ग्रूप है, और जो यह है, किटोन ग्रूप है, यह आप यह है, यह आपनेस नहीं हम डिसक्स करेंगे, तो सेक्राइट इतने भी, सेक्राइट वो सेक्राइट, सेक्राइट विच है, LD-8 ग्रूप, जिन सेक्राइट में, जिन सुगर में, LD-8 ग्रूप होता है, यह थाल्ड एल्डोज, जिन सुगर में, यह थैए जिन सुगर में, किटोज ऋ इससरं ग्रूप निकुला प्रूप कर दो, जिन स्यद्छाइट ओजमींगा हो, चीटोज परुप में , किटोजरोब ये परूप में, किटोजरोब ग्रूप में, किटोजरोब कर दोखने। मिलेगा हो क्रिए अगरा अगरेंट कोई भी जो सुग्रीट क्रिवि जो सेक्राइट सें यह ताइडेटे शनले साइज येडिक है यह यह फॉटोश निथैसिपाश यह तो जो कार्वाटर सें को फोटोशी नीसें होता है तो तो एंड पॉड़क्त होता है गुनकोज लेकिन जब फोटो सिंथेसिस हो रहा है बाइदा साइकल C3 साइकल हम पढ़ेंगे तो इसमें बीच में और भी बहुत डिफ्रेंट टाइप की सुगर बनती है और कर्भाइड़ेट्स के हैं में सोर्स ओफ एनर्जी है छेकल के अंदर 55 से 65 परशन्त जो एनर्जी कर्भाइडेट्स से कुछती है कि से कर्भाइडेड्स के तो यह सिंपल सी बात है कर्भाइडेडस कूं क्या बोलते हैं को मिलका टारप यह क्लों नीक्रीं existing और गार्भाइडेड्स कूं सायवावल्ल जर सी बोलते हैं साउगर बो यहां किटों गूंट उनके एक तो यह सोग्रें आजो कि मुझा अंभी डिस्कसप राघने वाले वेट लू तो जितने मी शुगर हैं जितनी भी सेक्राइंटने कॉरियों को मिने दो गूर्प में डिवाइड कर दिया एक तो एल्डोस सुगर तो एल्डोस ओंटोस का मतलब वाइट यह पूमने दूरिंग इस फोटो शिंथैसिस और यह जो सेख्राइड जो कर्भो आडट ने जो सुग्र हैं जो सूगर है ते या दम मेल शोर्स आ एनर्जी फोर दा शैर अब जो नेक्स टॉपिक हमारा नेक्स टोपिक हमारा एक्लासिफिकेशन क्लासिफिकेशन के है कि यह सेख्राइट आइंड बहुत इंपोर्टेंट पॉइंट ही ही इस आफ का टॉपिक स्टार्ट होगा सारे का सारा में इस तर्ट करें तो सेख्राइट को कर्भोइड्रेट को मांने 3 इन डैसमें कर रख है किस बेस पे ओन दा बेसिज ओफ हाइड्रोलाइस हाइड्रोलाइस के बिहाब ते एक तो वो सेक्राइड जिनका हाइड्रोलाइस बात करें अब अगर आपने सुन रख दूट सकते हैं इसी को तोड़ोंगे यह तूट सकते हैं इसी सिंपल कंपाउंड के मिल जाएंगे अमिन इसे इसे अब बात करें आपने सबीने सुन रख है है माल्टोज माल्टोज आगर तूट सकती संवाइब या इजी इस माल्टोज का फदर हाइड्रोलाइस हो सकता हो लेकिन गुलुकोज राज़ागे फुप्दर महीं से बत्थ और मॉल्मस सफ नहीं मिलेगे तो तो जिस शुगर काboyń 2प सिमपल्ब मोंवर बन सकते हैं वुदis क्या होते हैं फुर्दर ईडर्टा सब्सक्री जिसको योटर डालखे फुर्दर सिमप्र पॉंद्स में नहीं सकता द्यार чаण्ड मोनो सधाइट्य स्यार काल्ड मोनो सट्राइट अब एक होते हैं ओ committee सब्सक्राइट कि दीज आर दो सब्सक्राइट कि विच ओन आइडरलाइस जिसको आइडरलाइस करके तोड़ा जा सकता है सब्सक्राइट को सिसाइट करने क्लें आपने लेक्तो सब्सक्राइट करें है तो lambent लेक्टोज चुट्थे गा तो एक तो बन जाएगा ग्लुकोज यह डिसकस करने वाड़ है इनकी तेल और एक बन जाएगा ग्लैक्टोज तो इस लेक्टोज का फुर्दर हाइट्रोड़ाइज पॉसीबल है into दो एक प्रटराइब सीचैंअ ciaoali फीर सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दो तो सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब बोल दो which cannot be further hydrolyzed into simple monomer जिसको आप simple monomer में नहीं तोड़ सकते point clear है ना oligosaccharides क्या होते है these are those carbohydrates which can be further hydrolyzed जिसको आपके water डालके तोड़ सकते है and yield जो देंगे कितने 2 to 10 monomers और एक होते है वेटा phony saccharides ये क्या होते है polysaccharides polysaccharides क्या होते है which on hydrolysis gives more than 10 monosaccharides जो जिसका आपके hydrolysis ना हो they are monosaccharides जिसका आपके hydrolyzer होने से 2 to 10 या कुछ बुक में 2 to 6 कुछ में 2 to 7 उसमें 2 to 8 भी लिखा हो सकता है 2 to 8 बोल लो आप ये नर्मली में 10 बोल देता हूं 2 to 8 ये 2 to 6 भी हो सकता है भुक में कुछ भुक में 2 to 7 भी है तो oligosaccharides are those carbohydrates those sugar which can be further broken down by use of water मतलब hydrolysis हो सकता है water डाल के किसी को तोड़ना that is called hydrolysis जिसको water use करके फर्थर monosaccharides में तोड़ा दा सकता है जिससे ही तूट रहा है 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 तूट को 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 मोनो सेक्राइट काफते म मोनो सेक्राइट जिसको आगे फर्दर नहीं तोड़ा दा सकता विश करनों फृद थाई अब की आगे इसकी भी टाइप से यह फर्दर टाइप से इसकी on the basis of इसकी कई सारी टाइप है on the basis of number of carbon कि अंदर कर्बन कितने हैं जैसे नमरे एक हैं आप कि ट्राइओज वर्ड ठोड़ दो ट्राइप मीन्स तीन और ओज मीन्स सुगर ऐसी सुगर जिसके अंदर थ्रे कर्बन होते हैं अधिक सूगर डिसीता सूगर सिंपल सूगर है को आगे नहीं तोड़ा जा सकता और इस शूगर के अंगर कितने कार्बन होंगे ठीट तो यह 3 कार्बं कौगर है इसका अगसेंपल बात करोगे तो इसका एक्जेंपल हो जाएगा ग्रिस्टल्दीएड और dia hydroxy एसी प्रॉन यह ऐसी सुगर या गया हैं नहीं इसमें भी तील कर्छ भैरो, इनको मैंने glycerol dehydelle को मैंने מोसेगर तेयों बोला है या ब्रोक्सिय आसिटोन को मोनो साथियर यहोग है क्योंकि इन और फृदर और सिंधल में और सिंपल ओसे मोनोमरिस नहीं मिले मिलए है ओने यह आर कांभ लुड़ में सखर यिख क्रीवोट यह ऑन से सरके त्री गर्सब değil के अंच छफिंट में एक करम उसी एक्षाख ले गूता हो है कर दो इसमें अपल के तर्ड़ुरुश। मेंने अखुए और प्रड़ु जाने का दो के तर्ड़ुरुच। इसमेंड है प्रड़ुच। क्या उत्या कर दो है ट्रबूच। और बूचींग कर विदिधें ट्रबूच। इसमें आएगा आपका अरिथ्रोज एक सुगर है अरिथ्रोज क्या परे बच्छो एक सुगर है जिसमें 4-carbon होते हैं कितने होते हैं 4-carbon इसमें आपका पन्टोज बताओ पन्टोज बताओ पन्टोज बताओ पन्टोज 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 पन् जाइलोज हो राइवियू लोज अब इन में सभी में राइबोज डियोप्सी राइबोज जाइलोज राइवियू लोज इन सभी में कितने करपन हैं फाइव करपन हैं फॉर्मूला क्या हो जाएगा इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा अगर अमारे पास number of carbon हो and represent the number of carbon तो हमें X और O का number भी पता कर सकते हैं in that sugar. डाया हिड्रोक्षेचितोन का फॉर्मूला कहा है? C6, sorry, sorry, C3, X6, O3. क्योंकि ये triose, इसमें 3 carbon है. Erythrose का फॉर्मूला C4, X8, O4. राइबोज में C5, X10, O5. डियोक्ष राइबोज में C5, X10, O4. ये एक मात्र सुगर है, ये एक सुगर है, पैंटोर सुगर है, लेकिन ये इस फॉर्मूला को फॉलो नहीं करती है. बहुत important question है, name the sugar, which does not follow the general structural formula. जो general formula है, उसको follow नहीं करती है. क्योंकि यहाँ पे O5 होना, अच्छी था according to formula. क्योंकि अगर हम जो formula follow कर रहे है, हमारा formula क्या है C, N, X, 2, N, O, N. और यहाँ पे N क्या है? N is the number of carbon. तो यहाँ पे, यह follow नहीं हो रहे है. अगर हम बात करें, जाइलोज, इसमें भी C, 5, H, 10, O, 5. इसमें भी क्या C, 5, H, 10, O, 5. बात करें, जाइलोज, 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 ज मैनोज है, इन सभी का फॉर्मूला, इन सभी का फॉर्मूला, C6H12O6 है, यानि इन सभी का मोलिकुलर फॉर्मूला, MF, सभी का सेम है, लेकिन इन सभी का स्ट्रॉक्चरल फॉर्मूला, हम डिस्कस करेंगे, इन सभी का स्ट्रॉक्चरल फॉर्मूला, डिफरेंट है, आपको आईसोमर क्या होते हैं वो गंपांड जिनका मॉलेकिलर फॉर्मॉला तो सेम वो लेकिन स्ट्रॉक्चरल फॉर्मॉला भी दिखाऊंगा आपको इन सभी के स्ट्रॉक्चरल फॉर्मॉले अलग अलग हैं लेकिन उन्हें किस्तोर कि अधर सेमर किसी के अंदर 6 Carbon है आइडिजन 12 है ओक्सिजन 6 है एक माथतर यह सुगर है जो इस फॉर्मूला को फोलो नहीं कर रहें अधरवाइस जिकली इस सुगर हम आपको पड़ा रहे हैं सभी इसको फोलो करती है तो हैक जो दो दो रट्टा ना ना रहे है ओज मींस सुगर और है इस मतलब 6 करब राइट सेक नेक्स्ट है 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 फ्टोज सेवन ओज मींस सुगर तो इत इजे सुगर विच एज सेवन सेवन यहां पर क्या है करबन है इसका सैटोग है ट्यू लौज एक और यह सबीन करने आने वाद हैं यह सारी है टोटियुके सी तोड़ों के तोड़ोंगे ना तोड़ों कि विल जायेगा प्रमूल कर दूड़ों हैज है क्यों बीकोज दोड़े आ हुआ है जैसे लैक्टोज को तोड़ोगे मिल जाएगा एक गलैक्टोज मिल जाएगा अगर थो इसको तोड़ोगे नहीं तोड़ने से आपको सिंपल सूगर नहीं मिलेगी ऐसा नहीं है कि इसको तोड़ तो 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 आपको तीम तीम कर्पान की दो सुगर दिए healthy this नोग पॉसिबल एक चाहिए इसको तोड़ के तीम तीम कारपन की दो सुगर बन जाएगी नहीं बनेगी क्योंकि यह मोनो सैक्राइड की डेफिनेसिट हिए होती है या दीजाता सुगर से क्यार्बॉ बोड़के आप और सिंपल सुगर नहीं बना सकते सिंपलेस्ट एस्टी लगाया है मैं सिंपलेस्ट इससे आगे और सिंपल सुगर आपको नहीं मिलें एक साइटन बेटा अगर आपको मैं मोनो सेक्राइट्स के बारे में दो तीन बताओं अगर मैं आपको मोनो सेक्राइट्स के बारे में इसको साफ कर लेते हैं झाल